अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है, इस्तकबाल है आपका abrin academy में। आज हम bridge course का दसवीं जमात का उनतीसवें दिन का निसाब पढ़ने वाले हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है हमज़ाद मसावातों पर मबनी इबारती मिसालें, हिस्सा नंबर दो। तो पिछले वीडियो में हमने उम्रों पर मबनी और अददों पर या हिंसों पर मबनी जो इबारती मिसालें थी उसके बारे में पढ़ा था। आज हम माशी कारोबार, हिंसी अशकाल, रफ़्तार, फासला और वक्त, इन पर जो मुनहसर मिसालें हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। एक मुस्ततील नुमा मोबाइल सेट की लंबाई उसकी चौड़ाई से तीन सम ज़्यादा है। अगर अहाता चौंतीस सम हो तो मोबाइल सेट की लंबाई और चौड़ाई मालूम कीजिए। तो ये इबारती मिसाल है, इसको हल करने का तरीका हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था, उसी हिसाब से हम लोग हल करेंगे। तो सबसे पहले तो इसको समझ कर पढ़ लेना है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है तो मुतग़य्यर फ़र्ज़ करना है। तो अब मुस्ततील है यानी उसके अंदर आमने सामने के जो ज़िले रहते हैं वो एक दूसरे के मुतमासिल रहते हैं, ठीक है। तो मोबाइल सेट की शक्ल मुस्ततील नुमा है, इसलिए फ़र्ज़ कीजिए कि इसकी लंबाई x और चौड़ाई y सम है, ठीक है। लंबाई को x फ़र्ज़ किए और चौड़ाई को y फ़र्ज़ किए। अब हमको सवाल में क्या दिया हुआ है कि मुस्ततील नुमा मोबाइल सेट की लंबाई जो है तो वो उसकी चौड़ाई से क्या है, तीन सम ज़्यादा है, ठीक है। तो लंबाई हमने क्या फ़र्ज़ किए, x फ़र्ज़ किए, तो इसलिए x बराबर y जमा तीन, लंबाई जो है तो वो चौड़ाई से तीन सम ज़्यादा है, मतलब चौड़ाई में तुम तीन मिला देंगे तो वो उसकी लंबाई के बराबर हो जाएगा, इसलिए x बराबर y जमा तीन ये मसावात हासिल होगी। फिर उसके बाद सवाल के अंदर क्या है कि अगर अहाता चौंतीस सम हो तो मुस्ततील के अहाते का ज़ाब्ता है मुस्ततील का अहाता बराबर दो ज़रब लंबाई जमा चौड़ाई, ठीक है। तो मुस्ततील का अहाता कितना दिया हुआ है, ज़ाब्ते में हम कीमतें रखेंगे। मुस्ततील का अहाता दिया हुआ है चौंतीस बराबर दो ज़रब लंबाई कितनी फ़र्ज़ की हमने, एक्स फ़र्ज़ की है, इसलिए दो ज़रब एक्स जमा चौड़ाई कितनी है वाई, दो ज़रब एक्स जमा वाई बराबर चौंतीस। ये हमारी दूसरी मसावात है। तो अब ये जो पहली और दूसरी मसावात हुई है, हासिल हुई है, उनको हल करेंगे। तो x बराबर y जमा तीन ये पहली मसावात है और चौंतीस बराबर दो ज़रब x जमा y ये दूसरी मसावात है। तो अब क्या करेंगे, मसावात नंबर दो जो है उसको दो से तकसीम करेंगे। मसावात नंबर दो को तकसीम करने पर क्या होगा, x जमा y बराबर सत्रह, तो इस तरह से ये मसावात नंबर दो हासिल होगी। अब जो है तो मसावात नंबर दो में x की कीमत रखेंगे, एक्स की कीमत क्या है? वाई जमा तीन है। मसावत नंबर दो क्या है? एक्स जमा वाई बराबर सत्रह। एक्स की जगह पर रखना है वाई जमा तीन। तो वाई जमा तीन जमा वाई बराबर सत्रह। वाई जमा वाई कितना हो जाएगा? दो वाई जमा तीन बराबर सत्रह। तीन उधर जाएगा तो सत्रह तफरीक तीन चौदह आ जाएगा, इसलिए दो वाई बराबर चौदह हो जाएगा। अब दो वाई के साथ ज़रब में उधर जाएगा तो तकसीम में, यानी चौदह बटे दो हो जाएगा। वाई बराबर चौदह बटे दो, चौदह को दो से तकसीम करें तो जवाब आ जाएगा सात। तो वाई की कीमत हमको हासिल होंगी वाई बराबर सात। अब क्या करेंगे, वाई की कीमत जो है तो वो मसावत नंबर एक में रखेंगे। मसावत नंबर एक क्या है? एक्स बराबर वाई जमा तीन, उसमें वाई की कीमत कितनी रखना है? सात रखना है। तो x बराबर सात जमा तीन, सात और तीन दस, तो इस तरह x बराबर दस आ गया और y बराबर सात आ गया। X बराबर हमने लंबाई फ़र्ज़ किए थे, मतलब मोबाइल सेट की लंबाई दस सम और चौड़ाई सात सम, ठीक है। इसी के ऊपर जहाँ पर चंद सवालात आप लोगों को हल करने के लिए दिए हुए हैं, इसकी आप मश्क कीजिए। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।